नमस्कार दोस्तों, तो एक नई वीडियो में लेके आए हैं sun pharma के बारे में बात करने के लिए। sun pharma आने वाले ट्रेडिंग सेशन में किस तरीके से ये आगे ऊपर मूव कर सकता है या डाउन साइड में क्या डाउन साइड है इसकी। उससे पहले मैं आपसे आग्रह करना चाहता हूं कि अगर आप पहली बार चैनल पे आए तो वीडियो को लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। अब देखिए इसमें sun pharma में क्या हो रहा है कि ये जिस लेवल पे है ये छोटा सा रेजिस्टेंस लेवल है। रेजिस्टेंस इन द सेंस कि ये जो लेवल है ये रेजिस्टेंस है, लेकिन इसको एज ए रेजिस्टेंस नहीं ट्रीट कर सकते हैं हम। ठीक है, यहाँ से मुझे लग रहा है कि sun pharma ब्रेकआउट दे सकता है और उसका अगला टारगेट ये लेवल हो सकता है। ठीक है, और अगर डाउन साइड की बात करें तो ये लेवल पे इसका स्ट्रांग सपोर्ट है, क्योंकि ये काफ़ी टाइम से कंसोलिडेट कर, जब इस तरीके से कोई भी स्टॉक कंसोलिडेट करता है तो समझ लो कि उसमें जो है अच्छी खासी अच्छा खासा सपोर्ट बिल्ड हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे sun pharma का सपोर्ट अच्छा खासा बिल्ड हुआ है, मुझे ऐसा लग रहा है, इस वजह से इसके अपसाइड जाने की संभावना ज़्यादा है। ठीक, और जैसे कि आज बजट में कुछ कैंसर प्रोडक्ट के लिए जो कि रिबेट मिली है, ठीक है, कस्टम्स पे, तो हो सकता है कि आने वाले समय में फार्मा सेक्टर थोड़ा अच्छा करे। ठीक है, तो ये sun pharma टारगेट, ये सपोर्ट बीच में है, तो मुझे लग रहा है टारगेट आ जाना चाहिए इसका एक दो दिन के अंदर ही। वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है, बाय।